Hi friends, welcome to our channel. तो बहुत सारे क्लीनिंग प्रोडक्ट के review मैं आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ। Thank you so much कि आपको वो वीडियोस इतने ज़्यादा पसंद आते हैं। आपका बहुत सारा सपोर्ट मेरी वीडियोस को मिलता है, उसी से मोटिवेट होके मैं आप सबके साथ अपना ऑनेस्ट review शेयर करती हूँ। तो मैंने आप सबके साथ Zimmer Aufräumen marble cleaner, Zimmer Aufräumen floor cleaner का review शेयर कर रखा है। अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आई बटन पे भी मेंशन कर दूंगी। क्योंकि अभी चल रही हैं विंटर्स और विंटर्स में हमें धुलने होते हैं अपने वूलन क्लोथ्स। तो वूलन क्लोथ्स हम कौन से डिटर्जेंट में धुल सकते हैं, कौन सा डिटर्जेंट मेरे वूलन क्लोथ्स के लिए अच्छा है जो कि उनकी चमक को ख़राब नहीं करेगा, जो कि उनको सिकोड़ेगा नहीं, उनको श्रिंक नहीं करेगा। मैं भी बहुत दिन से एक अच्छा woolen wash cleaner ढूंढ रही थी, तो देखते हैं क्या Zimmer Aufräumen woolen wash liquid detergent हमारे वूलन क्लोथ्स को क्लीन कर पाता है या नहीं कर पाता है। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। Now let's get started.
तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं प्रोडक्ट की पैकेजिंग से। मैं आपको हमेशा ही दिखाती हूँ कि प्रोडक्ट आपको किस पैकेजिंग में रिसीव होने वाला है। तो Zimmer Aufräumen woolen wash liquid detergent आपको वाइट कलर की पैकेजिंग में दिख रहा होगा। मैंने फाइव लीटर का इसको ऑर्डर करा था, इसलिए ये आपको इतना बड़ा कंटेनर दिख रहा होगा। वैसे ये वन लीटर में भी अवेलेबल है। मैं आपको बता दूं कि मुझे इसकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी लगी है, कहीं से भी लीकिंग की कोई प्रॉब्लम मैंने फेस नहीं करी है। पैकेजिंग आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। तो आइए अब इसकी पैकेजिंग पे मेंशन जो भी बातें दे रखी हैं, जो इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं, उसे पढ़ लेते हैं। तो इस पे ये मेंशन है कि Zimmer Aufräumen woolen wash liquid detergent सारे ही हार्मफुल केमिकल से फ्री है। Zimmer Aufräumen woolen wash liquid detergent woollen chiffon और सिल्क के कपड़ों को क्लीन करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। पीएच बैलेंस फॉर्मूले पे बेस्ड है। इसमें coconut oil derived ingredient use करे गए हैं और एंजाइम बेस्ड है। जर्म से प्रोटेक्शन देता है, किड्स के लिए सेफ है, कलर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि हम दो तरह से ही अपने कपड़ों को वॉश करते हैं, या तो हम हैंड वॉश करेंगे या मशीन वॉश करेंगे। अगर आप इसको वॉशिंग मशीन के लिए यूज़ कर रहे हैं तो आपको डिटर्जेंट को वॉशिंग मशीन बॉक्स में ही यूज़ करना है और वॉशिंग मशीन की साइकिल स्टार्ट कर देनी है। तो अगर आप दो या तीन गारमेंट क्लीन कर रहे हैं तो आप इस प्रोडक्ट की टेन एम एल क्वान्टिटी यूज़ कर सकते हैं।
लेकिन मुझे अपने वूलन क्लोथ्स को हैंड वॉश करना था, तो इसलिए मैं हैंड वॉश कर रही हूँ। तो हैंड वॉश के लिए मैंने इस detergent को वाटर के साथ प्रॉपरली मिक्स कर लिया है। तो अब मैं आपको वीडियो में दिखा पा रही हूँ कि मैं अपना वूलन ब्लू कलर का स्वेटर है, क्योंकि आप जानते हैं फिरोजी कलर जो है वो बहुत जल्दी चला जाता है, इसलिए आज इसी स्वेटर को वॉश करके देखते हैं क्या ये detergent जो है वो कपड़े की चमक और उसके कलर ख़राब कर देता है या नहीं कर देता है। तो मैं आपको वीडियो में दिखा पा, मैंने पानी और detergent का जो मिक्सचर था उसमें स्वेटर को डाल दिया है और 15 मिनट तक के लिए उसे सोक होने के लिए रख दिया था। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप 8 से 10 गारमेंट्स यूज़ कर रहे हैं तो 40 एम एल क्वान्टिटी जो होगी वो सफिशिएंट होगी इस product की। तो जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि जो कलर्ड क्लोथ होते हैं उनको हमें वाइट क्लोथ के साथ मिक्स नहीं करना है, कलर्ड क्लोथ को हमें अलग वॉश करना है और वाइट क्लोथ को अलग वॉश करना है। मैं आपको बता दूं कि मैं आप सबके साथ दो स्वेटर जो हैं वो क्लीन करके देखूंगी कि क्या इस product ने अच्छे से वर्क करा है कि नहीं करा है, और दोनों ही अलग-अलग कलर के हैं, तो इस हो सकता है स्वेटर अपना कलर छोड़ दे, इसलिए मैं इन दोनों को सेपरेटली ही सोक करूंगी। तो ये दूसरा वाला जो पिंक वाला स्वेटर है उसको भी मैंने सोक करने के लिए रख दिया है। 15 मिनट तक मैंने उसको इसी मिक्सचर में सोक करने के लिए छोड़ दिया था। अब मैं आपको बता दूं ये product जो है वो नॉन टॉक्सिक है, लेकिन फिर भी कभी भी आपको इसको पीना नहीं है। आपको इस product को दूर रखना है बच्चों की रीच से, स्किन कट से, सोल से और, और वाउंड से। अब मैं आपको दिखा पा रही हूँ कि मैंने दोनों ही स्वेटर्स को अलग-अलग सोक कर लिया था। अब प्लेन वाटर से उसे रिंस भी कर रही हूँ। तो वीडियो में तो मैं आपको एक ही बार रिंस करते हुए दिखा रही हूँ, लेकिन मैंने इस प्रोसेस को 2-3 बार करा था ताकि जो भी detergent है मेरे स्वेटर में लगा हुआ वो अच्छे से निकल आए। अब मैं आपको इस product की फ्रेगरेंस बता दूं तो product की फ्रेगरेंस आपको बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, बहुत ही ज़्यादा माइल्ड सी फ्रेगरेंस आपको इस product में मिलती है। तो अब मेरे दोनों स्वेटर धुल चुके हैं जो कि आप वीडियो में देख रहे होंगे, उनको मैं लास्ट रिंस दे रही हूँ। तो मैं आपको दिखा पा रही हूँ कि मैंने इसी detergent की हेल्प से अपने दो वूलन सूट भी क्लीन करे हैं। ये वही वूलन सूट हैं जिनका आफ्टर वॉश review मुझे आप सबके साथ शेयर करना है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि अजियो से जो मैंने वूलन सूट परचेज़ करे उनकी क्वालिटी कैसी निकली है, तो वो वीडियो भी जल्दी आप सबके साथ शेयर करूंगी। वैसे ये वूलन सूट आपको किस प्राइस में मिल जाते हैं और उस प्राइस के अकॉर्डिंग इस पे आपको क्या-क्या वर्क मिलता है, क्या-क्या फिनिशिंग आपको मिलती है, वो सारी ही बातें मैंने आप सबके साथ ऑलरेडी शेयर करी हुई हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और आई बटन पे भी मेंशन कर दूंगी। तो मैं आपको बता दूं कि जब मैं स्वेटर धुल रही थी तो मुझे ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं हुआ था कि
इस डिटर्जेंट की वजह से इस स्वेटर का कलर गया है या इस डिटर्जेंट ने इस स्वेटर को श्रिंक कर दिया है। तो मैंने इन दोनों ही स्वेटर अच्छी तरह वॉश कर लिया था, उसके बाद इनको सुखा लिया था। तो मैं आपको बता दूं कि Zimmer Aufräumen woolen wash liquid detergent ने बहुत अच्छा काम करा है।
मेरे वूलन स्वेटर्स को प्रॉपरली क्लीन भी कर दिया है और मैंने अब इन स्वेटर्स को सूखने के लिए हैंगर पे टांग दिया था और सूखने के बाद इन स्वेटर्स की चमक जो है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई है। इनकी चमक और इनका कलर बिल्कुल भी गया नहीं है। तो इस product ने बहुत बहुत अच्छा काम करा है। तो अगर आप भी इस product को परचेज़ करना चाहते हैं या परचेज़ कर रखा है आपने इसको और इसको यूज़ कर रहे हैं तो आप मुझे डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो अब मैं आपको इस product की प्राइसिंग बता देती हूँ। तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था कि मैंने फाइव लीटर का पैक ऑर्डर किया था और Zimmer Aufräumen woolen wash liquid detergent आपको वन लीटर के पैक में भी मिल जाता है। तो फाइव लीटर के पैक पे आपको 1150 यानी कि 1150 रुपीज़ मेंशन है, लेकिन product आपको और भी रीज़नेबल अमाउंट में मिल जाता है। तो आपको इस product का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। और मुझे ऐसा लगता है क्योंकि विंटर्स में होते हैं बहुत सारे कपड़े क्लीन करने को, वूलन कपड़े हमें क्लीन करने ही पड़ते हैं। तो अगर आप फाइव लीटर का पैक परचेज़ करते हैं तो वो आपको और भी ज़्यादा अफोर्डेबल अमाउंट में रिसीव होता है as compare to one litre के पैक से।
Product ने इतना ज़्यादा इसने वर्क किया है, कैसा वर्क किया है, ये सारी ही बातें मैंने आप सबके साथ शेयर करी हैं, अपना ऑनेस्ट review शेयर करा है। तो अगर वीडियो आपको थोड़ी भी यूज़फुल लग रही है, नए हैं इस चैनल पे, नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ऑल पे सेट कर लीजिएगा ताकि मेरी अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।